आधी जिंदगी निकल गई मजीरा वजाते वजाते आधी भी निकल ही जाएगी योजनाओं का इंतिजार गरते करते लेकिन कमबक्त ना ही वहनेता आया और ना ही कोई अधिकारी जो हमें लाब दिला पाताद अब तो साहब सहारा सिर्फ एक ही है वह है मजीरा वजाना यही जिन्दगी है और यही दोबक्त का खाना नहीं है और कोई ठीकाना तस्बीरों में जिस शक्स को आप देख रहे हैं इनका नाम है करनवासुदेव यह नजारा हमें चतरपुर जिले के पराज खेरा गाउं में देखने को मिला है पुछने पर बताया गया वह नागोद के रहने वाले हैं उन्हें शासन की और से लाव ना मिल पाने के कारण गाउं गाउं घूंकर मजीरा वजा कर अपने परिवार के लिए दो बक्त के चूले चोके के लिए अनाज इकठा कर रहे हैं आप देवा हम लोग सालवरे में एक वार आते हैं अच्छा तो गाउं में आपके क्या लाव बगेरा सरकार का मिलता है अब हमारा रासनी काटनी बना है और ना हमाए पास जागा है ना जमीन है ना खेती की जागा कुछ भी नहीं है हमाए पास अच्छा ऐसे ही मांग के हैं अपना यह अपना कहों दिहाइतों में मजीरा बजा लिए तो खाने के लिए रासन हो गया और क्या नाम से अपना ही मजदूरी अजदूरी कर लिए बस क्या करें अब धीवन तो काटना किसी तरह